Hello guys, welcome on my YouTube channel. आज की इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं एक न्यूज़ कटिंग जो वायरल हो रही है, जिसपे बहुत ज़्यादा जो कन्फ्यूज़न क्रिएट कर रही है। तो आप देख सकते हैं कॉन्ट्रैक्ट पॉलिसी में बड़ा बदलाव। तो इसमें यहाँ पे आप देख सकते हैं, अगर न्यूज़ को आप पढ़ते हो तो आपको भी कन्फ्यूज़न हो जाएगी। मंत्रिमंडल ने निर्धारित वेतन जो है इन्वॉल्वमेंट पर भर्ती के लिए भर्ती एवं पदोन्नति नियमावली के नियम फोर और पंद्रह ए के अंतर्गत संशोधन के प्रस्ताव को स्वीकृति दी है। तो वीडियो के एंड तक बने रहे, मैं आपको आर एन पी रूल्स पे भी लेके चलूँगा और मैं क्लियर करूँगा आपको कि क्या इसमें जो है अमेंडमेंट किया गया है, संशोधन करने का प्रस्ताव है। तो इसको मैं बताता हूँ, आप पहले इसको डिस्कस कर लेते हैं, उसके बाद हम आर एन पी रूल पे चलेंगे और वहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो सरकार द्वारा इसे समय समय पर अधिसूचित किया जाएगा। तो हर टाइम जो है इसको अधिसूचित किया जाता है। मैं आर एन पी रूल पे चलूँगा, उस टाइम पे आपको बताऊँगा कि किस तरह से किस टाइम पे इसको अधिसूचित किया जाता है, द्वारा से जो है जो अमेंडमेंट किया जाता है इसमें। तो वर्तमान में अनुबंध कर्मचारियों के लिए संबंधित पोस्ट के पहले रेगुलर स्केल का सिक्सटी परसेंट वेतन तय होता है। अब इसमें बदलाव हो सकता है। संशोधन के बाद सरकार एक नए सिरे से तय करेगी। इसी तरह वर्तमान में भी दो साल की अनुबंध अवधि के बाद रेगुलर होने की प्रक्रिया को भी सरकार नए सिरे से परिभाषित करेगी। तो ये पूरी न्यूज़ लगी हुई है और अभी मैं आपको आर एन पी रूल पे लेके चलता हूँ कि फोर जो इसमें नियम रूल फोर है और नियम पंद्रह ए है, उसमें क्या आता है और किस तरह से उसको अमेंडमेंट किया जा रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये मेरे पास एक आर एन पी रूल 2013 की एक कॉपी है। इसमें बहुत सारी अमेंडमेंट हुई होती हैं आर एन पी रूल्स में, क्योंकि अब आर एन पी रूल्स तो बहुत पुराने बने हुए हैं। तो अगर हम देखते हैं, नीचे आता हूँ मैं यहाँ पे, तो आप देख सकते हैं इसमें ये पूरी क्वालिफिकेशंस का रहता है। मैं आपको नीचे लेके चलता हूँ कि रूल फोर और फिफ्टीन ए क्या है। तो यहाँ पे आप नीचे देख सकते हैं, यहाँ पे ये टीजीटी के आर एन पी रूल्स हैं। इसमें फोर्थ नंबर पे जो रूल दिया हुआ है वो स्केल ऑफ पे दे रखा है। तो यहाँ पे पे स्केल आप देख सकते हैं, रेगुलर इम्प्लीमेंट जो यहाँ पे दे रखा है ये रहेगा, उस टाइम पे ये पे स्केल होगा। और उसके बाद नीचे आप देख सकते हैं कि कॉन्ट्रैक्ट एम्प्लॉयज़ की जो सैलरी रहेगी ये रहेगी, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट पे कमीशन आएगा तो उसमें स्केल चेंज होता है। पहले इस पर बात कर लेते हैं। तो ऑब्वियसली इसमें अमेंडमेंट की जाती है, जब भी स्केल जो पे स्केल है वो दिया जाता है तो उस पर अमेंडमेंट की जाती है। तो अभी आपको पता है कि जनवरी 2022 में जो था पे स्केल जो है वो दिया गया था, बट उसके बाद रिक्रूटमेंट नहीं हुए हैं, तो आर एन पी रूल्स में उसको अमेंडमेंट नहीं किया गया अभी तक, ठीक है। मतलब कि 2022 के बाद अभी तक R N P rules update नहीं किए गए हैं, टीचिंग डिपार्टमेंट की बात कर रहा हूँ। तो हो सकता है इसको जो उन्होंने न्यू पे स्केल को यहाँ पे अमेंडमेंट करेंगे और उसके अकॉर्डिंग ही जो सैलरी कॉन्ट्रैक्ट एम्प्लॉय को दी जाएगी वो यहाँ पे अमेंडमेंट की जाएगी।
तो ये तो पे स्केल का रह गया क्योंकि उस टाइम पे ये पे स्केल होंगे, उसके बाद जब नेक्स्ट पे कमीशन आएगा तो उस पर उसको अपडेट कर दिया जाता है और जब नेक्स्ट आएगा तो तब उसको फिर उस पे स्केल के अकॉर्डिंग जो बेसिक्स रहती हैं उस पर उसको अपडेट कर दिया जाता है और कॉन्ट्रैक्ट एम्प्लॉय की सैलरी भी यहाँ पे फिक्स की जाती है। अब चलते हैं हम पंद्रह ए पे। तो यहाँ पे भी आप देख सकते हो पंद्रह ए पे जाने के बाद यहाँ पे चौदह और ये पंद्रह ए यहाँ पे दे रखा है, जो कि है selection for the appointment to the post by contract recruitment. तो जो पोस्ट के लिए सिलेक्शन होगी वो कॉन्ट्रैक्ट अपॉइंटमेंट पे होगी, मतलब कॉन्ट्रैक्ट रिक्रूटमेंट पे होगी। तो इसमें पूरा प्रोविज़न दे रखा है। तो जब यहाँ पे जो टू ईयर कॉन्ट्रैक्ट हो गया है तो उसके बाद आई थिंक कि इसमें अमेंडमेंट नहीं की गई है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे under this policy the trained graduate teacher in department of elementary, ये तो बहुत पुराना है ना, बट इसमें क्या है जहाँ पे अमेंडमेंट की जाती है कि जो कॉन्ट्रैक्ट पीरियड रहेगा वो कितने टाइम के लिए जो रखा जाता है, जहाँ किस तरह से होगा। तो इसमें उस टाइम पे initially for one year and which भी extendable on year to year basis यहाँ पे ऐसे दे रखा है। और उसमें भी ऐसे ही कुछ अमेंडमेंट की जाएगी कि टू ईयर के लिए किया जा सकता है, क्योंकि दो साल का कॉन्ट्रैक्ट होने के बाद भी आई थिंक कि रिक्रूटमेंट नहीं हुआ है कोई भी फ्रेश रिक्रूटमेंट, तो उसके लिए वो यहाँ पे A R N P rules को यहाँ पे अमेंडमेंट करने की बात की गई है। तो ये था कंप्लीट जो कि न्यूज़ में बोला गया है कि इनको टाइम टाइम पे जब भी पे स्केल रिवाइज्ड होते हैं या जब भी जो कॉन्ट्रैक्ट पीरियड उसको कम या ज़्यादा किया जाता है सरकार द्वारा, तो इसमें अमेंडमेंट किए जाते हैं आर एन पी रूल्स में। तो वो एक जो वहाँ पे संशोधन की बात की गई है, तो वो ये संशोधन किया जाएगा कि टू ईयर का कॉन्ट्रैक्ट हुआ है तो वो मेंशन नहीं है अभी आर एन पी रूल में, तो उसको वहाँ पे अमेंडमेंट किया जाएगा। और न्यू पे स्केल के अकॉर्डिंग जो स्केल्स कॉन्ट्रैक्ट एम्प्लॉय को दिया जाएगा या स्केल्स जो रहेगा फोर्थ में, फोर्थ रूल में, वो वहाँ पे मेंशन किया जाएगा। तो ये अमेंडमेंट था कंप्लीट। और इस तरह के वीडियो अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर ले, सब्सक्राइब के साथ में बेल आइकन पे क्लिक कर दे ताकि आपको मेरे अपने वीडियो नोटिफिकेशन मिलते रहे। Thank you.